आज मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूं पीजा की एक इंस्टेंट रेस्पी जो पांच मिनिट में बनके तयार हुजाता है और यकीन मानिए आपके बच्चों को यह बहुत पसंद आएगा तो चलिए बनाना स्टार्ट करते हैं इसके लिए हम सबसे पहले यह गार्लिक ब्रैट लेंगे यह पीजा सॉस लगाएंगे इसी तरह बाकी स्लाइज़िस पर भी सॉस लगा लेंगे अब हम इसके उपर प्याज लगाएंगे मैंने यह लंबे-लंबे काते हैं आप चाहें तो आप चॉप भी कर सकते हैं कि शिम्ला मीच लगाएंगे मश्रूम रखेंगे आप अपनी पसंद की कोई भी सब्जी डाल सकते हैं जैसे बीच में कौन भी डाल सकते हैं पनीर भी डाल सकते हैं कोई भी बेबी कौन आप अपने हिसाब से कुछ भी कोई भी सब्जी जो आपके बच्चे पसंद करते हैं उसको डाल सकते हैं चीज डालेंगे चीज आप अपने हिसाब से कम जादा कर सकते हैं हमारे घर में चीज सब बहुत पसंद करते हैं तो इसलिए मैं जादा डालती हूं उपर से औरिगेन डाल देंगे चिली फ्लेक्स डालेंगे और इसी तरह बाकी दो पीजा भी रेडी कर लेंगे यह देखिए हमारे चारो पीजा रेडी हो गए हैं अब हम इसे माइक्रोवेव के स्टैंड पर रखेंगे जो लंबा वाला रैक होता है उस पर रखना है यह मैंने सारे पीजा बेस माइक्रोवेव स्टैंड के स्टैंड पर रख दिये हैं जादा बेक नहीं करना क्योंकि युम्हारी अरडी बेक्ट है बस इतना ही करना है कि यह जो चीज जो है यह मैल्ट और यह देखिए हमारा दो मिनिट में पीजा बनके रेडी हो गया है अब हम इसे सफ़ करेंगे यह देखिए कितना प्यार है उपर से चीज भी मेल्ट हो गया है सब्जियां भी हल्की सी क्रंची है और नीचे से ब्राउन भी हो गया है अगर आपके बच्चे कभी पीजा खाने की जित करें और आपके पास टाइम कम हो तो आप इसे करें बच्चों को खुश कर सकते हैं आप अगर चाहें तो उपर से ओरिगेनो चली फ्लेक्ष और डाल सकते हैं अगर आपको यह रैस्पी पसंद आई आई है तो आप मेरी वीडियो को लाइक किजिए और अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्स्क्राइब क करना ना भूले आप यह रैस्पी एक बार जरूर ट्राई करें और अपने अनुभर मेरे साथ शियर करें एंज्वाई बाई बाई